डियर स्टूडेंट्स, आप देख रहे हैं सेट नंबर वन व्यवसाय अध्ययन का काफ़ी कमेंट आ रहे थे आपके, तो हमने सेट वन नंबर आपका जारी कर दिया है। और ध्यान रखना है आपको, जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उनके लिए कमेंट करिए, सारे सब्जेक्ट्स आपके बनाए दिए गए हैं, उनको देखिए डिस्क्रिप्शन में जा करके अपनी प्लेलिस्ट के अंदर। पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों के लिए क्वेश्चन का सोल्यूशन हमने दिया है ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। विपणन मिश्रण क्या है, यानी what is marketing mix, विपणन मिक्स मिश्रण क्या है ये आपको बताना है। तो विपणन मिक्स मिश्रण जो है ये मार्केटिंग टूल यानी रणनीति का एक सेट है जिसका उपयोग किसी उत्पाद या सेवाओं को बाजार में बढ़ावा देने और उसे बेचने के लिए किया जाता है। विपणन मिश्रण चार प्रमुख घटनों घटकों का मिश्रण है जिसमें आपका जो है उत्पाद है, मूल्य है, स्थान है और संवर्धन नाम से जाने जाते हैं इन चार घटकों को। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने इंग्लिश में भी लिखा है, marketing mix is a set of marketing tool और tackles tactics use to promote a product or service in the market and sell it. Marketing mix is a combination of four elements: product, price, promotion and place. ठीक है, इसके बाद दूसरा जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया आपसे निर्देशन का अर्थ बताना है, यानी write the meaning of direction. तो निर्देशन का अर्थ है संगठनात्मक लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए निर्देशन देना, मार्गदर्शन करना, परामर्श देना, किसी संगठन में कर्मचारियों को काम करने के लिए प्रेरित करना और नेतृत्व करना। ठीक है, बहुत ही सिंपल डेफिनेशन और सिंपल तरीके से इसको सॉल्व किया है आसान लैंग्वेज में, ताकि आप लोगों को समझ में आए और आसानी से याद हो पाए। इसमें आ गया अवित्तीय प्रेरणा के दो उदाहरण आपको देने हैं, यानी कि नॉन मॉनेटरी इंसेंटिव्स के जो एग्जांपल्स देने हैं। तो इसमें करियर में उन्नति का अवसर यानी कर, करियर एडवांसमेंट अपॉर्चुनिटी, नौकरी संवर्धन, जॉब इनरिचमेंट और नौकरी की सुरक्षा, जॉब सिक्योरिटी और कर्मचारी सशक्तिकरण, एम्प्लॉय एम्पावरमेंट, सारे को शामिल किया जाता है। तो आपको कोई भी दो लिखना था तो आप दो दे सकते हो। इसके बाद में नियंत्रण का तात्पर्य क्या है, what is meant by controlling. तो यहाँ पर जो है नियंत्रण का अर्थ यह सुनिश्चित करना है कि किसी संगठन में गतिविधियों को योजनाओं के अनुसार किया जा रहा है या नहीं। नियंत्रण यह भी सुनिश्चित करता है कि वांछित लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए एक संगठक एक संगठन के संसाधनों का प्रभावी ढंग से और कुशलता से प्रयोग किया जा रहा है नहीं। ठीक है, तो इस तरह से ये आंसर हो गया। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, राष्ट्रीय आयोग कितने रुपए तक के विवादों का समाधान करता है? तो नेशनल कमीशन कितना जो है अमाउंट तक जाता है, तो यहाँ पर अबव एक करोड़ जो है, एक करोड़ से अधिक तक राष्ट्रीय आयोग जो है इस विवादों में जाता है, यानी कि राष्ट्रीय आयोग के पास जाना पड़ेगा अगर मुद्रा एक करोड़ से अधिक विवादित हो गई है तो। नेक्स्ट जो है आपका नेतृत्व को परिभाषित करना है, यानी लीडरशिप को। तो नेतृत्व व्यक्तियों के व्यवहार को प्रभावित करने की एक प्रक्रिया है जो उन्हें संगठित संगठनिक लक्ष्यों की पूर्ति हेतु कार्य करने के लिए प्रेरित करती है। और किथ डेविस के अनुसार जो है नेतृत्व दूसरे व्यक्तियों को पूर्व निर्धारित उद्देश्यों को उत्साहपूर्वक प्राप्त करने के लिए प्रेरित करने की योग्यता है, ठीक है। तो ये आप डेफिनेशन अगर ये केवल सिंगल दो लाइन ये वाली लिख देते हो तो भी आपका आंसर करेक्ट माना जाएगा। तो यहाँ पर मैंने इंग्लिश में भी लिखा है, सभी चीज़ों को इंग्लिश में दिया है। ट्रेडमार्क क्या है, व्हाट इज़ ट्रेडमार्क? तो एक ब्रांड या किसी ब्रांड का हिस्सा जिसे कानूनी संरक्षण दिया जाता है उसे ट्रेडमार्क कहा जाता है। यह अन्य फर्मों द्वारा अपने इसके उपयोग से है जो है सुरक्षा प्रदान करती है, यानी कोई आपका ट्रेडमार्क नहीं चुरा सकता। इस प्रकार जिस फर्म ने अपने ब्रांड को पंजीकृत कराया है उसे इसके उपयोग का विशेष अधिकार प्राप्त होता है, ठीक है। आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, विपणन और विक्रय में कोई तीन अंतर स्पष्ट करना है। तो तीन डिफरेंसेस आप बता सकते हैं, हमने यहाँ पे डिफरेंसेस लिख रखे हैं, आप चाहें तो कोई भी डिफरेंसेस को आगे पीछे लिख सकते हैं। सभी विक्रय गतिविधियाँ बिक्री और लाभ को अधिकतम करने पर निर्देशित होती हैं। विपणन गतिविधियाँ ग्राहकों की संतुष्टि पर निर्देशित होती हैं और इसे लंबे समय तक लाभ होता है। दूसरा जो है आपका, इसमें आपको अंतर बताना है कि दोनों में क्या-क्या अंतर है, ठीक है। हम दोनों का अंतर को बता रहे हैं। देखिए, विक्रय गतिविधियों का बता दिया और विपणन का बता दिया। इसी तरह विक्रय की गतिविधियां उत्पाद के विकसित होने के बाद शुरू होती हैं और इसकी बिक्री के साथ समाप्त होती हैं, जबकि विपणन जो है आपका गतिविधियां उत्पाद के उत्पादन से बहुत पहले शुरू होती हैं और उत्पाद के बेचे जाने तक भी जारी रहती हैं। इसमें विक्रय में जो है ग्राहक को उत्पाद के अनुसार झुकने पर जोर दिया जाता है, जबकि विपणन में ग्राहक की ज़रूरतों के अनुसार उत्पाद और अन्य रणनीतियों को विकसित करने का प्रयास किया जाता है। तो इस तरह से तीनों में हमने अलग-अलग अंतर बताए हैं। आप चाहे तो टेबुलर फॉर्म में भी इसको लिख सकते हैं, टेबल बना के। एक तरफ आप विक्रय लिख देंगे, एक तरफ आप विपणन लिख देंगे और फिर इसको लिख देंगे। इसी को इंग्लिश में हमने यहाँ पे समझाया है। फर्स्ट नंबर ये रहा, सेकंड नंबर यहाँ पे आ गया, इसको नीचे करना भूल गए। तो फर्स्ट नंबर ये है, सेकंड नंबर ये है, उसके बाद थर्ड नंबर यहाँ पर दिया गया है। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नियंत्रण के महत्व के किन्हीं तीन बिंदुओं को समझाना है। तो three points of importance of controlling. तो नियंत्रण का महत्व क्या है? संगठनात्मक लक्ष्यों को पूरा करने और मानकों की सटीकता, सटीकता को आंकने में मदद करता है। संसाधनों के कुशल उपयोग और कर्मचारियों की प्रेरणा में सुधार करने में मदद करता है। व्यवस्था और अनुशासन सुनिश्चित करके बेहतर प्रदर्शन करने में मदद करता है। तो इस तरह से तीन महत्व जो है हम बता सकते हैं आसानी से तीन लाइनों में। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट, यहाँ पर भी इंपॉर्टेंस ऑफ कंट्रोलिंग मैंने तीन लाइनों में बता रखा है। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट, जो दसवां क्वेश्चन है, उपभोक्ता शोषण के कोई तीन उदाहरण दें। तो एक तो है आपका, यहाँ पे मैंने पांच उदाहरण दिए, आपको कोई भी तीन आपको अच्छा लगता है जो याद हो जाए वो आप लिखिए, लेकिन सारे याद रखिए क्योंकि ये आपका जो क्वेश्चन है तीन नंबर की जगह आपसे पाँच नंबर का पूछा जाएगा तो पाँच पॉइंट लिखने पड़ेंगे।
क्योंकि कोई भी क्वेश्चन कहीं भी पूछा जा सकता है। तो कम वजन और कम माप जो है, एक तो ये एक्सप्लॉयटेशन में आता है। बाजार में बेचे जाने वाले सामान को कभी-कभी नापा या ठीक से तौला नहीं जाता। दूसरा है घटिया गुणवत्ता होती है, बेचा गया माल कभी-कभी घटिया किस्म का होता है और उपभोग्य सामग्रियों को उनकी समाप्ति तिथि के बाद बेचना और ख़राब या घरेलू ख़राब या दो बार ख़राब आ गया तो आप एक बार जो है इसको ख़राब को हटा देंगे, दो बार ख़राब है तो ख़राब हटा देंगे, ठीक है, एक बार ये ला। तो यहाँ पर जो है हम लिख देंगे ख़राब, जो आपका ख़राब घरेलू उपकरणों को मैं सही कर दूं यहाँ पे, खराब देखिए समाप्ति के बाद बेचना और ख़राब घरेलू उपकरणों की आपूर्ति आमतौर पर उपभोक्ताओं को नियमित शिकायतें होती हैं, ठीक है। अगर आप ख़राब देते हो तो ये शिकायत, तो ये भी एक एक्सप्लॉयटेशन है। उच्च मूल्य, बहुत बार व्यापारी जो है निर्धारित खुदरा मूल्य से अधिक कीमत वसूलते हैं, ये भी एक उच्च मूल्य होता है। और नकली वस्तुएं, वास्तविक पुर्जे या माल के नाम पर उपभोक्ताओं को जो है नकली नकली वस्तुएं जो है बेची जाती हैं, ठीक है। तो नकली वस्तुओं में भी दो बार नकली आ गया है तो एक बार नकली कर लें, नकली वस्तुएं बेची जा रही हैं, ठीक है। और आपका पांचवा है मिलावट और अशुद्धता, तो महंगे खाद्य पदार्थ जैसे तेल, घी और मसलों में मसालों में अधिक लाभ कमाने के लिए मिलावट की जाती है। इससे ग्राहकों को भारी नुकसान होता है, उन्हें आर्थिक नुकसान होने के साथ साथ उनके स्वास्थ्य भी खराब होता है। तो ये पांच में से आप कोई भी तीन पॉइंट जो है इस क्वेश्चन के आंसर में लिख सकते हैं, लेकिन मैं कहूँगा पांचों को याद करिए, अगर आप एक आधा भूलते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी। अगला जो पार्ट है, इसी में हमने आपका जो इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स हैं उनके लिए जो है हमने यहाँ सोल्यूशन बताया है। तो इंग्लिश मीडियम के लिए पांचों पॉइंट यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, बिल्कुल आपके स्क्रीन पे है। सेम चीज़ जो मैंने ऊपर लिखी है वही चीज़ मैंने यहाँ पे इंग्लिश में आपको समझाई है, तो आप इसको इस तरह से नोट करेंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट जो ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, औपचारिक संवेद संदेश वाहन के किन्हीं तीन विशेषताओं को लिखना है, यानी कि कैरेक्टरिस्टिक्स बताना है फॉर्मल कम्युनिकेशन के। तो देखिए फॉर्मल कम्युनिकेशन लिखित या और मौखिक दोनों हो सकता है। तो औपचारिक संचार लिखित और मौखिक दोनों तरह के हो सकते हैं। दैनिक कार्य को मौखिक संचार के माध्यम से नियंत्रित किया जाता है, जबकि नीतिगत मामलों में लिखित संचार की आवश्यकता होती है। औपचारिक संबंध जो है इसमें दूसरा पॉइंट हम लिखेंगे, यह संचार उन कर्मचारियों के बीच अपनाया जाता है जहां संगठन द्वारा औपचारिक संबंध स्थापित किए गए हैं। प्रेषक और प्राप्तकर्ता के बीच कुछ प्रकार के संगठनात्मक संबंध होते हैं। और निर्धारित पथ जो है इसका एक और विशेषता है जो कि आप कैरेक्टर बता सकते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स। एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक जाते समय संचार को एक निश्चित चैनल से या माध्यम से गुजरना पड़ता है। उदाहरण के लिए एक कार्यकर्ता की भावनाओं को प्रबंधक यानी उच्च स्तर तक पहुंचाने के लिए फोरमैन की मदद लेनी पड़ती है। तो इस तरह से तीनों चीज़ें हम बता देंगे। इसी को हमने यहाँ पे इंग्लिश में भी समझाया है। आप इस जब आपने अगर हिंदी समझ लिया है तो इंग्लिश भी आपको आसानी से समझ में आ जाएगी। तो दो पॉइंट तो आपके सामने है, तीसरा पॉइंट ये रहा नीचे की तरफ। इसके बाद में जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, पैकेजिंग के किन्हीं तीन कार्यों को संक्षेप में वर्णन करना है। तो पैकेजिंग के तीन कार्य क्या है? उत्पाद उत्पाद की पहचान करना, यानी पैकेजिंग उत्पादों की पहचान में बहुत मदद करती है। उदाहरण के लिए लाल रंग में कॉलगेट या पॉन्ड्स क्रीम जार को इसके पैकेज से आसानी से पहचाना जा सकता है। दूसरा हम कह सकते हैं उत्पाद संरक्षण, यानी कि पैकेजिंग जो है उत्पाद की सामग्री को खराब होने से, टूटने से, रिसाव से, चोरी से, क्षति से, जलवायु प्रभाव से बचाता है। उत्पाद के भंडारण, वितरण और परिवहन के दौरान इस तरह की सुरक्षा आवश्यक होती है। और तीसरा पॉइंट हम लिख सकते हैं उत्पाद के उपयोग को सुगम बनाना, यानी पैकेज का आकार ऐसा होना चाहिए कि उपभोक्ताओं के लिए खोलने, संभालने और उपयोग करने में वो सुविधाजनक हो। और प्रसाधन सामग्री, दवाएँ और टूथपेस्ट की ट्यूब इसके अच्छे उदाहरण हैं जो कि आप देख चुके हो। तो हम उदाहरण भी दे रहे हैं इसमें। तो इसको मैंने इंग्लिश में भी समझाया थ्री फंक्शंस ऑफ पैकेजिंग को। तो यहाँ पे पहला आपका प्रोडक्ट आइडेंटिफिकेशन, दूसरा आ जाएगा प्रोडक्ट प्रोटेक्शन और तीसरा आ जाएगा फैसिलिटेटिंग यूज ऑफ प्रोडक्ट। ठीक है, आते हैं नेक्स्ट थर्टीन नंबर क्वेश्चन पे। थर्टीन नंबर है पर्यवेक्षक के किन्हीं तीन कार्यों का उल्लेख करना है, यानी आपको फंक्शन बताने हैं सुपरवाइजर के। तो सुपरवाइजर के बहुत सारे कार्य हैं। देखिए एक संगठन में जो पर्यवेक्षक यानी सुपरवाइजर वह व्यक्ति होता है जो श्रमिकों की विभिन्न गतिविधियों की प्रत्यक्ष रूप से देखरेख करने के लिए जिम्मेदार होता है और निम्नलिखित कार्य जो है पर्यवेक्षक द्वारा किए जाते हैं। पहला, एक पर्यवेक्षक श्रमिकों का मार्गदर्शन करता है और उन्हें सहायता प्रदान करता है। वह सुनिश्चित करता है कि श्रमिक सद्भाव और एकता के साथ काम करे। दूसरा है, वह प्रबंध और प्रबंधक और श्रमिकों के बीच संचार की कड़ी के रूप में काम करता है। वह जहां एक ओर प्रबंधक की जानकारी और विचारों को श्रमिकों तक पहुंचाता है, वहीं दूसरी ओर श्रमिकों की समस्याओं को प्रबंधक तक पहुंचाता है। दूसरे शब्दों में प्रबंधक और कर्मचारी पर्यवेक्षक के माध्यम से जो है संचार करते हैं ना। इसमें सुपरवाइजर ही है जो दोनों के बीच की कड़ी है। तीसरा हम बता सकते हैं, ये सुनिश्चित करना पर्यवेक्षक की जिम्मेदारी है कि कार्य कुशलतापूर्वक और सुचारू रूप से किया जाता है और निर्धारित लक्ष्यों को पूरा किया जाता है। ठीक है, तो ये इसके कार्य हो गए। इसी को मैंने यहाँ पे इंग्लिश में भी समझाया है, तो आप अगर हिंदी में आपने समझा है तो आपको अब इंग्लिश ज़्यादा आसानी से समझ में आ जाएगी। तो तीनों पॉइंट आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद आते हैं हम पॉइंट नंबर, क्वेश्चन नंबर चौदह पे। क्वेश्चन नंबर चौदह जो है, नियंत्रण पीछे देखना है, स्पष्ट करना है, यानी control is looking back, explain करना है। तो नियंत्रण को पीछे देखने की प्रक्रिया कहा जाता है क्योंकि इसके तहत वास्तविक परिणामों की तुलना अतीत में तय किए गए मानकों से की जाती है। इसके बाद सुधारात्मक कार्रवाई शुरू की जाती है। दूसरे शब्दों में यदि अतीत में मानकों का निर्धारण नहीं किया गया है तो नियंत्रण करना बिल्कुल भी संभव नहीं है। यह पोस्टमार्टम की तरह है, जैसे पोस्टमार्टम करते हैं बॉडी का कि उसके साथ क्या हुआ था, कैसे हुआ था, तो ये भी एक नियंत्रण जो है ये एक पोस्टमार्टम है। प्रबंधक जो है निर्धारित मानक से विचलन का पता लगाने के लिए पिछले वर्ष के प्रदर्शन को देखता है। इसीलिए यह सच है कि नियंत्रण जो है पीछे देखना है। ठीक है, तो यही हमें समझाना था, हमने इसको स्पष्ट रूप से समझा दिया। यहाँ पे मैंने इसको इंग्लिश में भी समझाया है, वही चीज़ जो आपको हिंदी में समझाया है उसी को मैंने इंग्लिश में भी यहाँ पे समझाया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों में तो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 के अंतर्गत जो है उपभोक्ता को किन्हीं पाँच अधिकारों का जो है संक्षिप्त में वर्णन करना है। पाँच की जगह नौ अधिकार, दस अधिकार, हम कोई भी पाँच अच्छे अधिकारों को लिखेंगे जो आसानी से याद होए। उपभोक्ताओं को विभिन्न प्रकार के जो अधिकार प्राप्त है 1986 एक्ट के तहत, तो पहला है सुरक्षा का अधिकार। यह उपभोक्ताओं के मूल अधिकारों में से एक है। यह उन्हें उन वस्तुओं और सेवाओं के उपभोग से बचाता है जो उनके जीवन और संपत्ति के लिए खतरनाक है। यदि कभी कभी ऐसा यदि कभी कभी ऐसा हो सकता है कि उत्पाद जो है बाजार में बेचने के बाद खतरनाक पाया जाता है, यानी कि उस समय जब बनाया गया तब तो खतरनाक नहीं था, लेकिन बेचने के बाद वो खतरनाक हुआ, किसी को सूट नहीं किया, तो ऐसी स्थिति में सुरक्षा का अधिकार उपभोक्ताओं को व्यापारियों से उस उत्पाद को वापस करने, उसमें संशोधन करने या, या फिर उपभोक्ताओं को नुकसान की भरपाई करने का अधिकार देता है, सुरक्षा का अधिकार। ठीक है, ऐसे ही सूचना का अधिकार है। इस अधिकार के अनुसार उपभोक्ताओं को क्रय किए जाने वाले माल की कीमत, गुणवत्ता, शुद्धता, मात्रा, सामग्री आदि की सही जानकारी देता है। उसे उत्पाद के उपयोग और उत्पाद के अनुचित उपयोग में शामिल जोखिमों के बारे में ठीक से निर्देश दिया जाता है। यह जानकारी उपभोक्ताओं को वस्तु और सेवाओं का सही चुनाव करने की अनुमति देती है। तीसरा हम बता सकते हैं चुनने का अधिकार। आजकल बाजार में तरह तरह के सामान भरे पड़े हैं और उपभोक्ता को उत्पादों की एक विस्तृत श्रृंखला से चुनाव करने में सक्षम होना चाहिए। उसे अपनी ज़रूरत और बजट के अनुसार सामान चुनने का अधिकार है। चुनने का अधिकार एक उपभोक्ता को प्रतिस्पर्धी मूल्य पर बाजार में उपलब्ध किस्मों में से एक उपयुक्त उत्पाद का चयन करने में सक्षम बनाता है। तो चुनने का अधिकार हो गया। चौथा हम लिख सकते हैं शिक्षा का अधिकार। ये अधिकार उपभोक्ताओं को उपभोक्ता अधिकारों, बाजार प्रथाओं और उनके लिए उपलब्ध जानकारी के बारे में जानने में सक्षम बनाता है। यह ज्ञान उपभोक्ताओं के बीच जागरूकता पैदा करता है और वे खुद को अनुचित व्यापारियों से बेहतर तरीके से बचा सकते हैं। सरकार, मीडिया के साथ विभिन्न गैर सरकारी संगठन उपभोक्ताओं के बीच जागरूकता पैदा करने और उन्हें शिक्षित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। उदाहरण के लिए जागो ग्राहक जागो अभियान भी आप जानते हो चल रहा है हर जगह पे, हमेशा टीवी पे भी इसका ऐड आता रहता है। पांचवा हम बता सकते हैं स्वस्थ पर्यावरण का अधिकार। तो स्वस्थ पर्यावरण का अधिकार कैसे बता सकते हैं? तो देखिए, एक मनुष्य के रूप में उपभोक्ता को स्वस्थ वातावरण में अपना जीवन व्यतीत करने का अधिकार है। उनके पास वर्तमान के साथ साथ भविष्य में भी अच्छे भविष्य में भी स्वच्छ और प्रदूषण मुक्त वातावरण उनके लिए होना चाहिए। यदि किसी निर्माता की उत्पादन प्रक्रिया वायु और जल प्रदूषण पैदा कर रही है तो समा तो समाज जो है आपत्ति इस पे कर सकता है, तो उसको इसका भी अधिकार है, पर्यावरण के संबंधी भी उसके अधिकार हैं।
यहाँ पे हमने वही अधिकार जो हैं जो हिंदी में मैंने आपको पढ़ के बताए, राइट टू सेफ्टी ये बताया है, उसके बाद में राइट टू इंफॉर्मेशन ये बताया है, उसके बाद में राइट टू चूज़ ये वाला तीसरा बताया है, और उसके बाद में चौथा जो है राइट टू एजुकेशन ये बताया है, उसके बाद में पांचवा जो है राइट टू, टू हेल्दी एनवायरनमेंट ये भी बताया है। तो पाँचों पॉइंट मैंने आपको ऊपर बताया और पाँच पॉइंट यहाँ पे बता दिए। उसके बाद आते हैं सोलह नंबर क्वेश्चन पर, नियंत्रण प्रक्रिया के विभिन्न चरणों का जो है वर्णन करना है, different steps in process of controlling. तो देखिए पहला निष्पादन मानकों का निर्धारण, यहाँ पे जो है आपको पाँच पॉइंट लिखने हैं और पाँचों पॉइंट बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसमें पाँच ही पॉइंट होते हैं, ठीक है। तो इसमें आपका पहला है निष्पादन मानकों का निर्धारण। मानक एक मापदंड है जिसके तहत वास्तविक निष्पादन की माप जो है की जाती है और नियंत्रण प्रक्रिया में सर्वप्रथम मानक निर्धारित होते हैं। मानकों को परिणात्मक तथा गुणात्मक दोनों रूप में निर्धारित किया जा सकता है। यह महत्वपूर्ण है कि मानक इतने लचीले हों कि आवश्यकता अनुसार सुधार सुधारे जा सकें और प्रमाप प्राप्त करने योग्य तथा समयबद्ध भी होने चाहिए। उसके अलावा दूसरा हम बता सकते हैं इसका जो है हमें क्या बताना है, नियंत्रण प्रक्रिया के विभिन्न चरण। तो पहला चरण तो ये है कि निष्पादन और मानकों का निर्धारण होता है। इसके बाद में वास्तविक निष्पादन की माप होती है। तो इसमें क्या होता है, निष्पादन की माप उन बातों को ध्यान में रखकर करनी चाहिए जिन्हें माप प्रमाप करते समय रखा गया है और इस चरण में वास्तविक कार्य को मापा जाता है। तीसरा है जो इसमें चरण आता है वास्तविक निष्पादन की मानकों से तुलना। जो वास्तविक निष्पादन हमने माप बनाया था इसको अब तुलना करेंगे। तो इस कार्रवाई में वास्तविक निष्पादन की तुलना निर्धारित मानकों से की जाती है और ऐसी तुलना में अंतर हो सकता है। यदि ये दोनों समान हो तो ये माना जाएगा कि नियंत्रण का स्तर बिल्कुल ठीक है। चौथा जो है इसके बाद में आता है विचलन का विश्लेषण। जो भी अगर डेविएशन कुछ हुआ है, ऊपर नीचे हुआ है, तो मानकों द्वारा वो पता चलता है। तो मानकों द्वारा विचलन का पता लगाया जा सकता है तथा विश्लेषण की विश्लेषण की, किया जाता है ताकि विचलनों के कारण को पहचाना जा सके। और विचलनों को पूर्व निर्धारित विचलन सहल सीमा एवं मुख्य परिणाम क्षेत्रों के संदर्भ में देखा जाता है, जिसमें दो बिंदुओं को काउंट किया जाता है, महत्वपूर्ण बिंदुओं पर नियंत्रण और दूसरा है अपवाद द्वारा प्रबंध। तो ये दोनों बिंदु भी आपको इसमें डाल देने हैं। अगर आप फिर भी भूल जाते हैं तो कोई बात नहीं, चौथा स्टेप में आप इतना लिख सकते हैं। तो सभी क्रियाओं पर नियंत्रण रखना न तो वतपूर्ण है वयतपूर्ण है और ना ही सरल, क्योंकि सारी क्रियाओं पर नियंत्रण नहीं हो पाता है। अतः प्रबंधकों को उन क्रियाओं पर अधिक ध्यान देना चाहिए जिनकी संगठन की सफलता में महत्वपूर्ण भूमिका हो सकती है। इन्हें मुख्य परिणाम क्षेत्र कहते हैं, यानी कि उन बिंदुओं पर नज़र रखें जो कि ज़्यादा लाभकारी हो सकते हैं उसके लिए। और अपवाद द्वारा प्रबंध जो है, एक प्रबंध को महत्वपूर्ण विचलन आने पर ही सुधारात्मक कार्रवाई करनी चाहिए जब वह विचलन स्वीकार्य स्वीकार्य स्तर से बाहर हो जाए, जो विचलन स्वीकार्य स्तर के अंदर हों उन्हें अनदेखा किया जा सकता है। और पांचवा जो है इसमें हमारा स्टेप जो आएगा सुधारात्मक कार्रवाई करना, तो यह नियंत्रण प्रक्रिया का अंतिम चरण है। यदि विचलन अपनी निर्धारित सीमा के अंदर है तो किसी सुधारात्मक कार्रवाई की आवश्यकता नहीं है, परंतु यदि अंतर अधिक हो जाए तो योजनाओं में सुधार की आवश्यकता होती है। ठीक है, तो इस तरह से ये हमारा सॉल्यूशन हुआ। इसके पाँच पॉइंट जो है मैंने यहाँ पे लिखे हैं। ये जो आपका एक अच्छे नेता के गुण है जो ये गलती से यहाँ रह गया है तो इसको जो है आप हटा देना। ठीक है, बाई मिस्टेक जो है यहाँ पे रह गया है, यहाँ पे मैं इसको हटा देता हूँ। ठीक है, इस तरह से आप इसको हटा देना तो यहाँ पर जो है इसका हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए डिटर्मिनेशन ऑफ परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड, तो इसमें आपका standard is a parameter under which actual performance is measure, standard are set first in the control process. और फिर इसके बाद में आप लिखेंगे standards can be set both quantitatively and qualitatively, it is important that the standards are fixable enough to be modified as needed. ठीक है, बस इतना आप लिख दोगे तो आपका काम जो है यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा। तो बस इतना लिख देना, आपका काम जो है यहाँ पे समाप्त हो जाएगा। दूसरा जो है मेजरमेंट ऑफ एक्चुअल परफॉर्मेंस, जो यहाँ पे मैंने पॉइंट्स बताए हैं इसी पॉइंट को यहाँ पे हमने समझाया है। तो आपने अगर ऊपर समझ लिया है तो यहाँ पे भी आप नीचे समझ पाओगे। फिर तीसरा जो है comparison of actual performance with standards, और उसके बाद में डेविएशन एनालिसिस होती है, और उसके बाद में जो है आपका कन, इसके डेविएशन एनालिसिस में दो पॉइंट जो हम लेते हैं, ए और बी पार्ट, ये वाला हम मेंशन कर देंगे अगर आप चाहें तो, और नहीं मेंशन करना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, आप मेंशन ना करें तो भी चलेगा, लेकिन अगर मेंशन करते हो तो सबसे ज़्यादा बेस्ट माना जाएगा। तो ये आप एक बार ज़रूर देखें। तो चौथे पॉइंट में ये दो उसके छोटे टुकड़े होते हैं, इसको आप ज़रूर मेंशन करें। और पांचवा जो है पॉइंट इसमें आ जाएगा टेकिंग करेक्टिव एक्शन। ठीक है, तो लास्ट में जो है करेक्टिव एक्शन लिया जाता है। तो अंतिम पॉइंट जो है इसको माना जाता है, लास्ट स्टेप माना जाता है। उसके बाद आते हैं हम एक अच्छे नेता के गुणों का वर्णन कीजिए। तो explain the qualities of a good leader. तो यहाँ पे एक तो शारीरिक गुण होता है, तो अच्छे नेता के पास अच्छी ऊंचाई, वजन, स्वास्थ्य और उपस-, स्वास्थ्य और उपस्थिति होनी चाहिए। स्वास्थ्य एवं सहन शक्ति एक नेता को कड़ी मेहनत करने में मदद करता है और दूसरों को भी इसके लिए प्रेरित करता है। ज्ञान, एक अच्छे नेता के पास आवश्यक ज्ञान और योग्यता होनी चाहिए ताकि दूसरे को प्रभावित कर सके। वफादारी, एक नेता के पास उच्च स्तरीय सत्यनिष्ठा और ईमानदारी होनी चाहिए ताकि वो दूसरों के लिए एक आदर्श बन सके। पहल, एक नेता के पास साहस और पहल करने की क्षमता होनी चाहिए ताकि वो चीज़ों को अपने दम पर करे, बजाय इसके कि वो दूसरे के पहल करने की प्रतीक्षा करे। पांचवा, संचार कौशल, तो एक नेता के को एक अच्छा संचारक होना चाहिए, उसे दूसरों को अपने विचार स्पष्ट रूप से समझाने में सक्षम होना चाहिए। उसे न केवल एक अच्छा वक्ता होना चाहिए बल्कि एक अच्छा श्रोता, शिक्षक और पारदर्शिता भी होना चाहिए। छठा हम लिख सकते हैं प्रेरणा कौशल। तो हमने आप पाँच पॉइंट लाए हैं तो पाँच पॉइंट लिखें, छः पॉइंट लिखना चाहें छः पॉइंट लिखें, मैंने सात आठ पॉइंट लिख दिए ताकि आपको जो ये आसानी से याद हो वो आप याद करें। प्रेरणा कौशल, एक नेता को अपने कर्मचारियों की ज़रूरतों को समझना चाहिए और उसकी ज़रूरतों को पूरा करके उन्हें जो है प्रेरित करना चाहिए। आत्मविश्वास, एक नेता में उच्च स्तर का आत्मविश्वास होना चाहिए, कठिन से कठिन समय में भी वो उसका आत्मविश्वास नहीं खोना चाहिए। निर्णायकता की बात करें तो एक नेता को इस अर्थ में निर्णायक होना चाहिए कि एक बार निर्णय लेने के बाद उससे उस पर दृढ़ रहना चाहिए, वो बदले ना। और नौवां भी हम बता सकते हैं, सामाजिक कौशल एक नेता को अपने सहयोगियों और अनुयायियों के साथ मिल करके और मैत्रीपूर्ण होना चाहिए ताकि वह उन, उन्हें और उनकी ज़रूरतों को समझ सके। तो उसी को हमने यहाँ पे इंग्लिश में समझा है, फिजिकल क्वालिटीज़ जो पहला पॉइंट है आपका, उसके बाद में नॉलेज जो दूसरा पॉइंट है, तीसरा जो है इंटीग्रिटी जो तीसरा पॉइंट है आपका, इसके बाद चौथा जो है इनिशिएटिव यानी पहल करने वाला होना चाहिए, कम्युनिकेशन स्किल यानी कि उसकी संचार शक्ति अच्छी होनी चाहिए, मोटिवेशन स्किल उसकी अच्छी होनी चाहिए, सेल्फ कॉन्फिडेंस होना चाहिए, और उसके बाद में डिसीजन डिसिसिवनेस होना चाहिए, डिसीजन मेकिंग होना चाहिए, ठीक है, और उसके बाद में सोशल स्किल, ठीक है। तो इस तरह से नौ पॉइंट है, नौ में से आप कोई भी पाँच छः आपको जो अच्छा लगता है वो आप यूज़ करेंगे। अठारह क्वेश्चन में विपणन के किन्हीं पाँच कार्यों की व्याख्या करनी है। फंक्शन ऑफ मार्केटिंग, मार्केटिंग के बहुत सारे काम हैं, कम से कम बारह तेरह हैं, लेकिन हम बारह तेरह नहीं भी है तो दस तो हैं, तो हम उसमें से पाँच जो है मेन लिखेंगे। तो देखिए सबसे पहला है उपभोक्ताओं की जागरूकता की पहचान, सॉरी ज़रूरतों की पहचान। तो विपणन का कार्य पहला कदम जो है उपभोक्ता की ज़रूरतों को पहचान करना है जो बाजार में मौजूद हैं। इसलिए कंपनियों एवं व्यवसायों को ग्राहक के बारे में जानकारी एकत्र करनी चाहिए और एकत्रित जानकारी पर विश्लेषण करना चाहिए। ऐसा करके वे उस उत्पाद या सेवा को प्रस्तुत कर सकते हैं जो ग्राहक की ज़रूरतों और चाहतों के साथ निकटता से मेल खाते हैं। दूसरा जो है नियोजन, यानी कि आपका जो मार्केटिंग नियोजन है, यानी कि मार्केटिंग विपणन नियोजन है, तो विपणन का कार्य अगला चरण जो है नियोजन है। इससे व्यापार एक बहुत ही महत्वपूर्ण, इसे व्यापार का एक बहुत ही महत्वपूर्ण कारक माना जाता है। प्रबंध को कंपनी के उद्देश्य के बारे में बहुत स्पष्ट होना चाहिए, ठीक है, और कंपनी को विपणन हेतु एक समय रेखा तैयार करनी चाहिए जो उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए आवश्यक हो। उसके बाद तीसरा पॉइंट हम बता सकते हैं उत्पाद विकास। विपणन का क्या कार्य है? उत्पाद का विकास करना। तो उपभोक्ता जानकारी से विवरण प्राप्त करने के बाद उत्पाद को उपभोक्ताओं द्वारा उपयोग के लिए विकसित किया जाता है। ऐसे कई कारक हैं जो किसी उत्पाद को ग्राहक द्वारा स्वीकार किए जाने के लिए आवश्यक हैं। उसमें से कुछ कारक जो हैं उसका डिज़ाइन है, स्थायित्व है यानी कि उसकी ड्यूरेबिलिटी है, टिकने की क्षमता है, और लागत जो कॉस्ट है। उसके बाद में चौथा है पैकिंग और लेबलिंग। किसी उत्पाद का पहला प्रभाव उसकी पैकेजिंग और उससे जुड़ा लेबल होता है, इसलिए पैकेजिंग और लेबलिंग का बहुत ही अच्छी तरीके से ध्यान रखना चाहिए। यह एक सर्वविदित तथ्य है कि उत्पाद की सफलता सुनिश्चित करने के लिए एक अच्छी पैकेजिंग और लेबलिंग जो है एक लंबा रास्ता तय करती है, यानी कि आपका उत्पाद जो है वो काफ़ी दूर तक यानी कि विदेशों तक भी छा सकता है। अगर उसकी लेबलिंग पैकेजिंग अच्छी है तो उसको कोई भी पसंद कर सकता है।
पांचवा इसमें हम लिख सकते हैं प्रचार। प्रचार में क्या है, प्रचार जो है विपणन का कार्य है, मार्केटिंग का कार्य है। प्रचार ग्राहकों को उत्पाद के बारे में जागरूक करने की प्रक्रिया है। इसमें उत्पाद को प्रचार के विभिन्न माध्यमों से ग्राहकों को पेश करना और उत्पाद को खरीदने के लिए उन्हें लुभाने की प्रक्रिया शामिल है। प्रचार के प्रमुख चैनल जो हैं आपके विज्ञापन, मीडिया, व्यक्तिगत बिक्री और प्रचार जो शामिल है। उसके बाद में छठा भी आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, वितरण भी मार्केटिंग का काम है। तो वितरण का तात्पर्य उपभोक्ता उपभोक्ता वस्तुओं के उपभोग के स्थान तक पहुँचने से है, यानी कि जो वस्तु बनाई गई है उनको उपभोक्ता के जहाँ पर मार्केट है, प्लेस है, वहाँ तक पहुँचना है। एक कंपनी को ये सुनिश्चित करना चाहिए कि उत्पाद के लिए वितरण जो है उसका सही माध्यम चुना गया है या नहीं। तो इस तरह से हम छः पॉइंट बता रहे हैं, इसमें से आप कोई भी पाँच पॉइंट आप याद कर सकते हैं। यहाँ पर जो है इसको इंग्लिश में बताया है मैंने, identification of need of customer, planning, ठीक है, या कि या मार्केटिंग प्लानिंग भी आप लिख सकते हो, प्लानिंग नहीं लिख करके डायरेक्ट मार्केटिंग प्लानिंग लिख सकते हो। प्रोडक्ट डेवलपमेंट है, फिर आपका जो है पैकेजिंग एंड लेबलिंग है, और उसके बाद में है प्रमोशन, और उसके बाद में जो है आपका डिस्ट्रीब्यूशन। इसके अलावा जो है वेयर हाउसिंग है, यानी कि रख रखाव भी है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं और भी काउंट होती हैं, तो हमने यहाँ पे छः ही लिखे हैं। उन्नीसवां जो अंतिम प्रश्न है इसमें पूछा गया मूल्य निर्धारण करते समय किन महत्वपूर्ण तत्वों का जो है ध्यान में रखा जाता है, वो आपको बताना है। तो मूल्य निर्धारण के जो महत्वपूर्ण तत्व है उसमें पहला आता है वस्तु की लागत। तो किसी वस्तु अथवा सेवा के मूल्य को प्रभावित करने वाले तत्वों में से एक महत्वपूर्ण है तत्व की तत्व महत्वपूर्ण तत्व इसकी लागत है, और इस लागत में वस्तु के उत्पादन, वितरण एवं विक्रय की लागत को सम्मिलित किया जाता है, और लागत वह न्यूनतम अथवा आधार मूल्य होता है जिस पर वस्तु को बेचा जा सकता है। दूसरी जो है आपको अगर मूल्य निर्धारण करना है तो उपयोगिता एवं मांग को देखा जाता है। तो क्रेता जो मूल्य देना चाहता है उसका निचला स्तर उत्पाद की लागत पर निर्भर करता है, जबकि उत्पाद की उपयोगिता एवं मांग की तीव्रता उसके ऊपर के स्तर का निर्धारण करती है। किसी वस्तु का मूल्य उसकी मांग की लोच पर निर्भर करता है। मांग लोचपूर्ण मानी जाएगी यदि मूल्य में थोड़ा परिवर्तन होने पर भी मांग में भारी परिवर्तन आता है। तीसरा हम जो तत्व बता सकते हैं जो इसको निर्धारित करता है, बाजार में प्रतियोगिता की सीमा कैसी है। तो यहाँ पे न्यूनतम तथा अधिकतम मूल्य सीमा के बीच में मूल्य कहाँ निश्चित किया जाएगा, यह प्रतियोगिता की प्रकृति एवं उसकी तीव्रता पर निर्भर करता है। यदि प्रतियोगिता कम है तो मूल्य ऊँचा होगा, यानी कि मान लो कि मैं ही बेचने वाला हूँ उस सामान को, तो मैं चाहे उस सामान को किसी भी मूल्य में बेच सकता है। लेकिन स्वतंत्र प्रतियोगिता है, यानी कि बहुत सारे लोग उसी माल को बेच रहे हैं, तो मूल्य जो है कम हो जाएगा, क्योंकि मैं कम में नहीं दूँगा तो दूसरे के पास आदमी चला जाएगा, दूसरा नहीं देगा तो उस तीसरे के पास चला जाएगा। तो चौथा जो है इसमें कारक जो होता है वो सरकार आता है। सरकार और कानूनी नियम भी निर्धारण में आते हैं, शामिल होते हैं। तो मूल्य निर्धारण में अनुचित व्यवहार के विरुद्ध जनसाधारण के हितों की रक्षा के लिए सरकार हस्तक्षेप कर वस्तुओं के मूल्य का नियमन कर सकती है। किसी भी उत्पाद को सरकार आवश्यक वस्तु घोषित कर उसके मूल्य का नियमन जो है निर्धारित कर सकती है। और पांचवा जो है इसमें पॉइंट आता है, जो पांचवा तत्व है जो मूल्य निर्धारण में, तो मूल्य निर्धारण का उद्देश्य जो है वो क्या है, ये भी एक डिपेंडेंट होता है। तो किसी भी वस्तु अथवा सेवा का मूल्य निश्चित करने को प्रभावित प्रभावित तत्व मूल्य निर्धारण के उद्देश्य हैं, यानी कि जो प्रभावित तत्व हैं वही मूल्य निर्धारण के उद्देश्य हैं। साधारण, अगर हम साधारणतया माना जाता है कि इसके उद्देश्य अधिक लाभ कमाना है, यानी कि जो मूल्य निर्धारण किस लिए होता है तो सभी को पता है कि जो आप कोई भी चीज़ बनाते हैं तो उसका उद्देश्य सिंपल है कि आपको लाभ मिलना चाहिए, लेकिन अल्प अवधि में लाभ कमाना और दीर्घ अवधि में लाभ कमाने में अंतर होता है। अब आपको लाभ तो लेना है लेकिन अभी जल्द से जल्द लेना है या लास्ट लंबे समय में लेना है, वो उसके ऊपर डिपेंड करता है जो उस उत्पाद को बना रहा है। तो यदि फर्म फैसला लेती है कि अल्प अवधि में अधिक लाभ कमाया जाए तो वो अपने उत्पादों को कीमत क्या रखेगी, अधिक रखेगी। अगर वो चाहती है कि लंबी अवधि में या दीर्घ अवधि में अधिकतम लाभ कमाया जाए तो वो कुल लाभ प्राप्त करने के लिए जो है प्रति इकाई का मूल्य जो है कम रखेगी, क्योंकि धीरे धीरे वो लंबे समय तक बिकता रहेगा और उससे जो है बेनिफिट मिलता रहेगा। और एक और है आपका जो विपणन की पद्धतियाँ मूल्य निर्धारण करती हैं। तो विपणन की पद्धतियाँ क्या हैं तो ये बताते हैं, यहाँ पे वो लगा लेना, कॉमा लगा लेना ताकि ये आपका ये अलग हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मूल्य निर्धारण प्रक्रिया पर विपणन के अन्य घटक जैसे वितरण प्रणाली, विक्रेताओं की गुणवत्ता और विज्ञापन की गुणवत्ता और कितना विज्ञापन किया गया है और विक्रय संवर्धन के कार्य, पैकेजिंग किस प्रकार की है, उत्पाद की अन्य उत्पादों से क्या भिन्नता है और उधार की सुविधा और ग्राहक सेवा का भी प्रभाव पड़ता है। तो ये छह जो फैक्टर हैं ये डिसाइड करते हैं प्राइस को, ठीक है। तो इस तरह से हमने छह फैक्टर डिस्कस किए, ये छह फैक्टर मैंने यहाँ पे बताए हैं। पहला जो है कॉस्ट ऑफ गुड है, दूसरा जो है आपका इसमें आ जाएगा यूटिलिटी एंड डिमांड है, उसके बाद तीसरा जाएगा limit of competition in the market, ठीक है, कैसा आपका कंपटीशन है मार्केट में उसके ऊपर भी आपका जो है मूल्य निर्धारित होता है। उसके बाद में गवर्नमेंट एंड लीगल रूल्स, ऐसा नहीं है कि आप दस रुपये की चीज़ को सौ रुपये में बेचोगे तो वो भी पॉसिबल नहीं है, तो उसको भी निर्धारित करने के लिए सोचना पड़ता है। और ऑब्जेक्टिव क्या है प्राइसिंग की, यानी कि मूल्य निर्धारण का उद्देश्य क्या है, इस फैक्टर को भी जरूर देखा जाता है, ठीक है। और उसके बाद में आपका अंतिम आ जाएगा मेथड्स ऑफ मार्केटिंग, ठीक है। तो यहाँ पर जो है मेथड्स ऑफ मार्केटिंग में क्या आ जाएगा, तो other component of marketing on the price process such as distributing system, qualities of vendors, qualities of advertisement और how much is advertised, function of sales promotion, types of packaging और differentiation of the product from the other product, credit facility and customer service also have an impact. तो इस तरह से ये हमारा सॉल्यूशन हुआ बी एस टी का, और हमने इसके अलावा आपके बहुत सारे सब्जेक्ट्स को सॉल्व कराया है। सभी को वन बाई वन सेट को तैयार कर लीजिए, आपके पास समय बहुत कम है। जितने सेट्स आपको मिल रहे हैं इनको तो एटलीस्ट कम से कम हंड्रेड परसेंट तैयार करिए कि आपको लास्ट में जाकर केवल एक नज़र मारनी पड़े एग्जाम से एक दिन पहले। ये नहीं कि सर सेट नंबर दो दे दो, सेट नंबर तीन दे दो, सेट नंबर चार दे दो। आप कमेंट करिए, कमेंट के लिए मना ही नहीं है, कमेंट करेंगे तो ही तो हमें पता चलेगा कि आप लोगों को कौन सा सेट चाहिए। लेकिन सेट के लिए इतना परेशान ना हो, सेट तो सारे मिलेंगे, लेकिन आपके पास जो सेट है वही आपने तैयार नहीं किए हैं। सबसे बड़ी तो कमी आपके अंदर ये है कि जो सेट मिलते हैं उसको तैयार नहीं करते हो। आप सोचते हो सारे सेट मिल जाए फटाफट फटाफट, अरे वो सेट लेके करोगे क्या जब आप तैयारी नहीं कर पा रहे हो पहले सेट से। तो आपने अगर अभी तक जो सेट्स देखे हैं उनको अगर तैयार कर लिया है तो माने कि हाँ आपने तैयारी अच्छी की है। इस बार आपके मॉडल पेपर्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल पैदा करेंगे, तो ध्यान रखना है आपको कि मॉडल पेपर्स जो Term-1 के Term-2 के उनको ज़रूर पढ़ें, और साथ ही साथ जो मंथली असाइनमेंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। ऐसा मत सोचना कि मंथली असाइनमेंट केवल होमवर्क है और उसको सबमिट कर दिया स्कूल में, उसको पढ़ लेना, उसको बोर्ड नहीं जारी किया है और बोर्ड उनमें से क्वेश्चंस उठा के ज़रूर देगा, गारंटीड। तो इनको सभी चीज़ों को पढ़िए जो चीज़ मैंने बताई है आपका Term-1 का मॉडल पेपर, Term-2 का मॉडल पेपर और मंथली असाइनमेंट्स जो मैंने सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, जनवरी, फरवरी जो भी जारी किए गए हैं सारे सॉल्व कराए हैं सभी सब्जेक्ट्स के, तो उनको देखिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो आपकी लिंक है ना ट्वेल्थ क्लास की, उसी के अंदर सब कुछ अवेलेबल है। अब आप लिंक नहीं देखोगे या वीडियो के अंदर जा कर के सीरीज़ नहीं देखोगे तो फिर आपका ही नुकसान है, मेरा कुछ नहीं है, ठीक है। तो आशा करता हूँ इस वीडियो से आप लोगों को हेल्प मिलेगी और आप लोग मैक्सिमम शेयर और मैक्सिमम कमेंट करोगे ताकि आपके दूसरे सेट्स को भी जल्द से जल्द प्रोवाइड किया जाए आपके लिए। Thank you very much, have a good day.